गुड मॉर्निंग एवरीवन, कैसे हैं आप सब लोग। मेरा नाम है राहुल और मैं कराऊंगा आपको हिंदी ग्रामर का प्रैक्टिस सेट। ठीक है, तो क्वेश्चन है समथिंग चालीस, बताना कितने आपके मार्क्स आए और कल वाले क्वेश्चन का आंसर आखिरी में बताएंगे। पहला क्वेश्चन है आपका निर्धन। ये आजकल क्वेश्चन बड़ा ही ज़्यादा देखने को मिल रहा है, देख रहे हो, जहाँ देखो ना वहीं यही क्वेश्चन मिल रहा है, तो मैं बार बार इसे ले लेता हूँ जिससे कि आप लोग याद रखो। निर्धन में निर तो क्या है, उपसर्ग है, और इसकी जब संधि करोगे तो नेह धन धन होगा। नेह धन धन, नेह धन धन, देख रहे हो कैसे मज़ेदार बन रहा है ना, विसर्ग संधि होगी। संधि का विलोम क्या होता है, विग्रह। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन, फूल का पर्यायवाची पूछा है। पर्यायवाची इसमें से कौन सा नहीं है, देख लो, इस चीज़ पे ध्यान रखा करो। सुमन, कुसुम और पुष्प, ये तीनों होते पर्यायवाची। अभी तनुजा किसका होता है, ये पुत्री का होता है। अगर तनुजा की जगह तनुज लिख देता ना, तनुज, तो मैं इसे क्या मान लेता, पुत्र, जबकि आ की मात्रा जोड़ के क्या बनता है, पुत्री, आपको पता है। ठीक है, नेक्स्ट, अल्पज्ञ मतलब बहुत कम जानने वाला, सर्वज्ञ सब कुछ जानने वाला, और ए, बस चलो छोड़ो। नेक्स्ट, जो हर समय अपना मतलब साधता हो उसे क्या कहेंगे, उसे कहेंगे मतलबी या स्वार्थी, दोनों कह सकते हो आप। आंसर क्या हो जाएगा, ए और बी दोनों। नेक्स्ट, अब इसमें से ना त्रुटिपूर्ण भाग का चयन करना है कि त्रुटिपूर्ण किस भाग है। तो देखो एक चीज़ याद रखना, प्रातःकाल के साथ ना कभी भी समय, ये दोनों चीज़ें एक साथ नहीं आती, या तो प्रातःकाल आएगा या समय आएगा। तो आंसर क्या हो जाएगा, बी। कभी भी ना अनेकों नहीं आता, अनेकों बहुत जगह देखोगे तो ये गलत होता है, अनेक होता है। कभी कभी आपको चार दीवारी कह देगा, क्या कह देगा, चार दीवारी, आप लोगों को बिल्कुल सही लगेगा, मगर चार दीवारी भी गलत होता है। अनेकों की जगह आप यूज करोगे अनेक, ठीक है। चार दीवारी की जगह यूज करोगे चहार दीवारी, चहार दीवारी, ठीक है, चहार दीवारी होता है शुद्ध शब्द, चार दीवारी नहीं होता, याद रखना। बहुत सारे लोगों को शौक लगा हुआ कि सर अभी तक तो हम यही पढ़ते आए थे, तो चेंज कर लेना अपने दिमाग का स्कीमा। अंडे का शहजादा होने इसका मतलब होता है अनुभवहीन व्यक्ति। अंडे का शहजादा समझ रहे हो, एक ही छोटी सी चीज़ है उसी में घूमता रहेगा घूमता रहेगा, तो अनुभव नहीं मिलेगा ना उसे ज़्यादा, तो आंसर क्या हो जाएगा, अनुभवहीन व्यक्ति। नेक्स्ट है रीत रीत्यानुसार, रीत रीत्यानुसार, रीत धन अनुसार, रीत धन अनुसार क्या हो जाएगा, रीत्यानुसार। संधि कितने प्रकार की होती है, तीन, स्वर व्यंजन विसर्ग। स्वर के भी पांच भेद होते हैं, दीर्घ, गुण, वृद्धि, यण, अयादि। ठीक है, नेक्स्ट, बागेश्वरी, बागेश्वरी किसका पर्यायवाची है, बागेश्वरी है शारदा जी का। ठीक है, और, और क्या बोल सकते हो, हंस वाहिनी भी बोल सकते हो। ठीक है, इतना ही याद रख लो, आंसर हो जाएगा बी। कमला किसका, लक्ष्मी जी का होता है या नहीं होता, ये आप लोग बताओगे। कमला क्या लक्ष्मी जी का पर्यायवाची है, ये आप लोग बताना। ठीक है, नेक्स्ट, कृश का विलोम क्या होगा? कृश का मतलब होता है कि बहुत ही दुबला पतला होना, तो इसका होता है हष्ट पुष्ट। क्या हो जाएगा? हष्ट पुष्ट। नेक्स्ट, बैल न कूदे कूदे तंगी, इस कहावत का अर्थ होता है स्वामी के बल पर सेवक का साहस। मतलब जो होते हैं ना पीए वगैरह, देखे आपने कभी कभी किसी बड़े आदमी के पीए को देखना कितने स्टाइल में रहता है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन, मर्यादा, मर्यादा और टुडे के संपादक कौन है? तो संपूर्णानंद है। कौन है? संपूर्णानंद है। ऐसे याद किया है मैंने कि संपूर्ण लोगों को ना मर्यादा में रहना चाहिए, सभी लोगों को मर्यादा में रहना चाहिए, ठीक है। नेक्स्ट, उदय का विलोम क्या है? उदय का विलोम होगा अस्त। क्या हो जाए? अस्त। नेक्स्ट, अब देखो पद्मिनी, चित्रणी, शंख, हस्तिनी, ये सब क्या है? ये सब कलाओं के पर्यायवाची। क्या है? कलाएं, ठीक है, याद रखना। नेक्स्ट, आउट, आउट कितने को कहते हैं? आउट कहते हैं साढ़े तीन को। ये क्वेश्चन सीधे आ सकता है कि आउट किसे कहा जाता है, तो आउट होता है साढ़े तीन। नेक्स्ट, कृतज्ञ किए गए उपकार को मानने वाला, इसका विलोम क्या हो जाएगा? कृतज्ञ किए उप, गए उपकार को न मानने वाला, उपकार को न मानने वाला, याद कर लेना, इंपॉर्टेंट है ये, ठीक है, स्टार मार्क कर लेना। नेक्स्ट, अक्ल का दुश्मन मुहावरे का अर्थ। मुहावरे क्या होते हैं? लक्षणा शब्द शक्ति से होते हैं। मुहावरे ना अरबी भाषा का शब्द है और इसका अर्थ होगा महामूर्ख। क्या होगा? महामूर्ख। नेक्स्ट, आज मैंने अधिक केले खा लिए हैं। अधिक केले से पता पड़ रहा है? कुछ नहीं पता पड़ रहा, तो संख्या तो पता नहीं पड़ रही, परिमाण है। क्या है? परिमाण है, ठीक है। तो आंसर क्या हो जाएगा? बी। और ये विशेषण किसकी विशेषता बताते हैं? संज्ञा या सर्वनाम की। और चार प्रकार के होते हैं, संख्यावाचक, परिमाणवाचक, गुण और सर्वनामिक, ठीक है। एक होता है विशेष्य विशेषण, इस चीज़ को याद रख लो आप लोग। एक होता है विधेय विशेषण। जैसे मैंने कहा काली गाय, जब विशेषण विशेष्य से पहले आ जाएगा तो विशेष विशेषण, जब विशेषण विशेष्य के बाद आएगा गाय काली, तब वो विधेय विशेषण हो जाएगा। यहाँ पहले आ रहा है ना गाय से तो ये विशेष हो गया, यहाँ बाद में आ रहा है तो ये विधेय हो गया। नेक्स्ट, रुपए क्या होते हैं? कहते हैं ना कि इस आदमी के रुपए बोल रहे हैं, इस आदमी की इज्जत नहीं हो रही है, इस इज्जत क्यों हो रही है? क्योंकि इसके रुपया बोल रहा है इसका। और अगर सिक्के होते हैं ना, क्या होते हैं? सिक्के, तो सिक्के खनकते हैं, इस चीज़ को भी याद रख लेंगे। नेक्स्ट, महादेवी वर्मा को किस पुस्तक के लिए ज्ञानपीठ पुरस्कार मिला था? बताओ, कई बार बता दिया मैंने, यामा के लिए मिला था। जबकि ये तीनों है ना, नीरजा, रश्मि, निहार और ये इतने तीन ही याद रख लो। ये भी किसकी है? ये भी महादेवी वर्मा जी की है, मगर मिला किसके लिए था? यामा के लिए मिला था, ठीक है, इस चीज़ को याद रखेंगे। नेक्स्ट, व्यंग लेखक सामाजिक विद्रुपता पर तीखा प्रयास करते हैं। किस पे? विद्रुपता। अब इसका अर्थ अगर किसी को पता हो तो प्लीज़ कमेंट Box में बताना, ठीक है। नेक्स्ट, साकेत महाकाव्य के रचयिता कौन है? तो ये मैथिली शरण गुप्त। कौन है? मैथिली शरण गुप्त, ठीक है। जयशंकर प्रसाद जी का कौन सा है? कामायनी। सुमित्रा नंदन पंत का कौन है? युगपथ, युगांत, बीड़ा, गुंजन, उत्तरा, चिदम्बरा। और चिदम्बरा के लिए इन्हें क्या मिला था? ज्ञानपीठ। और एक चीज़ याद रखना, साकेत के बारे में किस में क्या वर्णन किया गया? उर्मिला का वर्णन किया गया। उर्मिला कौन है? लक्ष्मण जी की पत्नी है, ठीक है। नेक्स्ट, नेक्स्ट है शुद्ध वाक्य का चयन करना है। तो कैसी महिला ना विद्वान नहीं होती, विदुषी होती है। विद्वान विद्वान काट दो, विदुषी विदुषी। और देखो वैसे इसमें सारे ही गलत हैं, बताओ क्यों? ये तो ऐसे ही कट रहा है। अब ये वाला आप लगा सकते हो, वह एक विदुषी महिला थी, तो ये महिला नहीं आता कभी भी विदुषी के साथ। केवल इतना सही होना चाहिए कि वह एक विदुषी थी। विदुषी का मतलब ही महिला होता है, महिला के लिए ही यूज करते हैं हम। मगर इसमें कुछ और है नहीं ऑप्शन, तो ऑप्शन नहीं है तो इसलिए लगा देंगे, मगर यहाँ पे ही महिला नहीं आएगा अगर और कहीं क्वेश्चन मिल जाए तो ये, ठीक है, याद रखना। नेक्स्ट, तीनों लोक से मथुरा न्यारी का मतलब क्या है? सबसे निराला। क्या होगा? सबसे निराला। इस तरीके से मथुरा वगैरह नाम लिख के आ जाता है ना, तो कभी भी वो नाम ऑप्शन में मत ढूंढा करो, ठीक है। आंसर क्या हो जाएगा? बी। नेक्स्ट, ये है आत्मश्लाघा। आत्मश्लाघा का मतलब क्या है? अपनी प्रशंसा करना। आत्म मतलब खुद, अपनी श्लाघा मतलब प्रशंसा करना। नेक्स्ट, नेक्स्ट है अंतर्मुखी। अंतर्मुखी समझ रहे हो? जो किसी दूसरे से बातचीत कम करता है, बातचीत कम करता है, तो इसका हो जाता है बहिर्मुखी। ये ना समाज के लोगों में ज़्यादा घुल मिल जाते हैं बहिर्मुखी वाले, ठीक है। नेक्स्ट, किस वाक्य में संभावनार्थक क्रिया है? संभावना किसमें? शायद मेरी लॉटरी लग जाए, इसमें संभावना दिख रही है। नेक्स्ट, आठ कन्नौजी नौ चूल्हे। आठ क्या है? कन्नौजी, चूल्हे नौ है। देख रहे हो अलगाव की स्थिति है। आठ तो है और नौ एक एक्स्ट्रा और बना के रखा है कि पहले से ही अलग हो जाए। नेक्स्ट, उल्लंघन में कौन सा उपसर्ग है? उपसर्ग कहाँ लगते हैं आपके? आगे लगते हैं या शब्द के आदि में लगते हैं। संस्कृत में बाईस उपसर्ग होते हैं। सुन निर दुर्दोष प्रा प्रा आ अब उप अप, इस तरीके से, ठीक है। उत्धन लंघन, ऐसे ये चीज़ें याद रख लो। च ल ज ट न ल, ये पांच याद कर लो। जब ये आधे आधा और पूरा आते हैं ना, चा चा ल ल ज ज ट ट न न, तब क्या आता है? उसका उत हो जाता है, याद रख लेना। नेक्स्ट, पराग का पर्यायवाची क्या होता है? पराग वो नहीं आती खाने वाली, तो उसमें सुगंध आती है, ऐसे याद किया मैंने, ठीक है। भारती किसका है? ये भारती वीणा पाणी का है या सरस्वती माँ का है, ठीक है। नेक्स्ट, हिंदी आकृति की दृष्टि से कैसी है? देखो मैंने कई बार आपको ना ऐसे ही एक्स्ट्रा फैक्ट्स में बताया हुआ है कि श्लिष्ट योगात्मक होती है, ठीक है। नेक्स्ट, साहित्यिक में कौन सा प्रत्यय है? तो साहित्यिक में प्रत्यय कहाँ लगते हैं आपके पीछे? प्रत्यय दो प्रकार के होते हैं, कृत और तद्धित। कृत प्रत्यय किसमें लगते हैं? क्रिया में, या क्रिया के मूल रूप को क्या कहते हैं? धातु में भी लगते हैं, ऐसे भी कह सकते हो। कृत प्रत्यय पांच प्रकार के होते हैं या आठ प्रकार के होते हैं, और संज्ञा सर्वनाम में लगते हैं तद्धित प्रत्यय। साहित्य प्लस एक साहित्यिक, साहित्य प्लस एक साहित्यिक। नेक्स्ट, उसका हृदय इतना कोमल है कि मृत तो क्या वह अपने शत्रु को भी चोट नहीं पहुंचा सकता। नेक्स्ट, शुद्ध वाक्य बताना है तो गीतों की एक पुस्तक ला दीजिए, ये होगा इसका। गीतों की पुस्तक एक ला दीजिए तो गलत ही लग रहा है, एक गीत की पुस्तक होती नहीं, एक के साथ गीतों होगा नहीं, आंसर क्या हो जाएगा? गीत की एक पुस्तक, गीतों की एक पुस्तक ला दीजिए। नेक्स्ट, प्रेमचंद्र का अधूरा उपन्यास कौन सा है? ये है मंगलसूत्र। क्या है? मंगलसूत्र। गोदान गमन, रंगभूमि कर्मभूमि, ये सारे इनके बड़े ज़्यादा फेमस हैं। गोदान गमन तो याद रख ही लेना, ठीक है। आंसर क्या हो जाएगा? सी। अपसगुन का विलोम क्या होगा? सगुन, अपसगुन। पावन में कौन सी संधि? अयादि संधि है, बताओ कैसे? तीन तीन पेड़ वाले शब्द मिलते हैं, नयन, पवन, पावन, पौधन, अन बन जाएगा इसका, याद रखना। नेक्स्ट, हिंदी दिवस कब मनाते हो आप? हिंदी दिवस मनाते हो चौदह सितंबर को। और सोलह सितंबर को क्या मनाते हो? Ozone day, ozone day, ठीक है। और हिंदी दिवस एक इंटरनेशनल हिंदी दिवस और मनाया जाता है, वो दस जनवरी को मनाया जाता है, याद रखना, ठीक है। नेक्स्ट, आवेशित, ये साइंस में बहुत पढ़ा होगा आपने। आवेशित का क्या होता है? अनावेशित, आवेशित कण, अनावेशित कण। नेक्स्ट, इतने ही थे आज के क्वेश्चन। और एक कल जो एक क्वेश्चन पूछा था ना, सबसे अच्छा लगा मुझे कमेंट रजनी बैरागी मैम का। तो पाठशाला कैसा शब्द है? यौगिक, क्योंकि यौगिक जो सब, जो अन्य शब्दों के योग से बनता है या तत्पुरुष समास के उदाहरण होते हैं। इन्होंने फिर एक्स, एक्सप्लेन भी किया आखिरी में, पाठशाला, पाठ के लिए शाला, ठीक है, बहुत ही अच्छा एक्सप्लेन किया है। तो आज का आपका क्वेश्चन है कि सर्वनाम कितने प्रकार के होते हैं, सर्वनाम, और उनके बारे में क्या-क्या बता सकते हो आप, तो वो सब कुछ आप कमेंट Box में बताएंगे सर्वनाम के बारे में, ठीक है। अपना और अपनों का ध्यान रखना, वीडियो को हो सके तो शेयर कर देना। जय हिंद, जय भारत।